नमस्कार, मैं हूं प्रमोद मल्लिक और आप देख रहे हैं Satya Hindi डॉट कॉम। पहले नैशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स यानी एनआरसी और उसके बाद अब नागरिकता संशोधन कानून, इन दोनों के प्रावधानों से इस देश का मुसलमान डरा हुआ है। उसे ऐसा लगता है कि उसके खिलाफ साजिश रची जा रही है, उसे निशाने पर लिया जा रहा है। इसका हाल यह है कि कई जगहों पर मस्जिदों से मुसलमानों से अपील की जा रही है कि वे अपने कागज़ पत्तर ठीक कर लें, अपने कागजात दुरुस्त कर लें, वे अपने वोटर आईडी कार्ड, पहचान पत्र, आधार कार्ड वगैरह ठीक कर लें। कुछ जगहों पर तो मस्जिद में ही सहायता के लिए काउंटर खोल दिए गए हैं जहां उन्हें ज़रूरी सहायता दी जा रही है। बात शुरू करते हैं बेंगलुरु से। कर्नाटक के बेंगलुरु में मस्जिदों से इस तरह की अपील की गई और वहीं सहायता केंद्र भी खोल दिए गए। कर्नाटक राज्य वक्फ बोर्ड, मस्जिद के लोग और स्थानीय मुसलमान नेताओं ने मिलकर ये केंद्र खोले हैं और लोगों को पहचान पत्र से जुड़े कागजात तैयार करने में मदद कर रहे हैं। यहाँ मुख्य रूप से आधार कार्ड, जन्म और मृत्यु प्रमाण पत्र तैयार करने में मदद दी जा रही है। ये सबके लिए खुला है और गैर मुसलमानों को इनकार नहीं किया जा रहा है, पर यहाँ आने वालों में अधिकतर मुसलमान ही हैं। इस डर का तात्कालिक कारण कर्नाटक सरकार की ये घोषणा है कि देशव्यापी एनआरसी शुरू होते ही वो राज्य में इसे ज़रूर लागू करेगी। हालांकि इसके बाद उप मुख्यमंत्री सी एन अश्वत्थ नारायण ने इस डर को कम करने की कोशिश की। उन्होंने कहा, और मैं उसे कोट कर रहा हूं, हम सिर्फ पड़ोसी देशों के मुसलमानों से डरे हुए हैं क्योंकि ये देश इस्लामी हो चुके हैं, वहाँ लोकतंत्र नहीं है। जब ये लोग वहाँ उत्पीड़ित किए जाते हैं, भागकर यहाँ चले आते हैं। हम उन्हें नहीं रोकेंगे, पर ये ज़रूर चाहेंगे कि वे नियम के अनुसार औपचारिकताएं पूरी कर रहे हैं, गैर कानूनी रूप से ना रहें। ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं उस फॉर्म की है जो मस्जिदों से बांटे जा रहे हैं। लोगों में परेशानी और अफरा तफरी का आलम यह है कि बेंगलुरु में एक दिन में ही 6000 फॉर्म बांटे जा चुके हैं। मुंबई में All India Muslim Personal Law Board ने दो महीने पहले एक सेमिनार किया था जिसमें लोगों से कहा गया था कि वे अपने कागजात ठीक कर लें ताकि एनआरसी लागू हो ही जाए तो उन्हें कोई दिक्कत न हो। इस सेमिनार में बड़ी तादाद में मुसलमान वकील और उलेमा मौजूद थे। इसके साथ ही कुछ वीडियो बनाए गए जिनमें बताया गया है कि उन्हें क्या करना है और कैसे करना है।
आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में भी ऐसी ही तैयारियां चल रही हैं। हैदराबाद में जमीयत उलेमाए हिंद ने एक गैर सरकारी संगठन के साथ मिलकर अब तक 48 कैंप लगाए हैं, जिनमें लोगों से कागजात ठीक करने को कहा गया है और इसमें उनकी मदद भी की गई है। शुक्रवार को नमाज के बाद 30 मस्जिदों में इस तरह के शिविर लगाए गए। पश्चिम बंगाल में भी यही हाल है। हालांकि राज्य की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने ऐलान किया है कि वह किसी सूरत में एनआरसी राज्य में लागू नहीं होने देंगी, पर लोग डरे हुए हैं। बांग्ला भाषा में छपे पैम्पलेट में लोगों से कहा गया है कि वे एनआरसी के लिए तैयार हो जाएं और अपने तमाम कागजात दुरुस्त कर लें। इसमें यह भी कहा गया है कि उन्हें किन कागज़ों की ज़रूरत होगी और वे कैसे क्या करें। कोलकाता के जकरिया स्ट्रीट स्थित नाखुदा मस्जिद के इमाम कारी फजलुर रहमान ने शुक्रवार को नमाज के बाद लोगों से अपील की कि वे परेशान न हों, अफरा तफरी में न पड़ें, लेकिन अपने कागजात ज़रूर ठीक कर लें। उनके तकरीर में एनआरसी और नागरिकता कानून पर ही जोर था। यही हाल कोलकाता के टीपू सुल्तान मस्जिद और दूसरे मस्जिदों का भी है। वहाँ भी लोगों को सचेत किया जा रहा है, लेकिन संयम बरतने और किसी तरह के उकसावे में न आने को भी कहा जा रहा है। ये किसी भी देश के लिए अच्छी स्थिति नहीं हो सकती है कि उसका एक समुदाय डरा हुआ रहे, सहमा हुआ रहे या असुरक्षित महसूस करे। लेकिन आज की सच्चाई ये है कि भारत का एक वर्ग डरा हुआ है, उसे असुरक्षा महसूस हो रहा है और ये अच्छी बात नहीं है। ये अच्छी बात उन लोगों के लिए भी नहीं है जिन्हें अभी इसमें कुछ भी गलत नहीं लग रहा है। इसे समय रहते ही ठीक करना होगा। आप देख रहे हैं Satya Hindi डॉट कॉम। आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें, फॉलो करें, हमारे ट्विटर अकाउंट को फॉलो करें और सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को। देखते रहें Satya Hindi dot com.
Satya Hindi के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।